हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का समाजिक विज्ञान का प्रश्न पत्र मिल चुका है, जो आपके 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में यही प्रश्न आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न पत्र को आप ध्यान से देखें और सभी प्रश्नों को आपको हल करके भी बताएंगे। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आपका कक्षा 10 का समाजिक विज्ञान का आदर्श प्रश्न पत्र है, जो आपके 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में आने वाला है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जब प्रश्न पत्र मिलेगा तो उसके लिए आपको जो समय मिलेगा 3 घंटा 15 मिनट का टोटल समय मिलता है। और आपका जो पेपर होता है फ्रेंड्स, टोटल 70 नंबर का प्रश्न पत्र रहता है। फ्रेंड्स, आपको कुछ सामान्य निर्देश दिए जाते हैं, उसको आपको पढ़ना अनिवार्य होता है। चलिए आपको बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहला आपके सामने निर्देश होता है कि सभी प्रश्न जितने दिए होते हैं उन्हें सभी प्रश्न अनिवार्य आपको करना होता है, ठीक है। देखिए, दूसरा निर्देश आपको रहता है कि जो 15 मिनट आपका प्रारंभ में मिलता है फ्रेंड्स, आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाता है कि आप 15 मिनट तक प्रश्न पत्र को अच्छी प्रकार से पढ़ें, ठीक है। फिर इसके बाद फ्रेंड्स आपका तीसरा है कि यह प्रश्न पत्र दो खंडों अ और ब में विभाजित होता है, ठीक है। और चौथा नंबर का निर्देश आपके लिए रहता है कि जो खंड अ रहेगा फ्रेंड्स, उसमें टोटल 20 अंक का बहुविकल्पी प्रश्न आप सभी के लिए रहेगा, जिनका उत्तर ओ एम आर सीट पर दिया जाना है, ठीक है। आपको बोर्ड के एग्जाम में ओ एम आर सीट मिलता है, जिस पे आपको बहुविकल्पी प्रश्न हल करना रहेगा, ठीक है। देखिए, आपका अगला है फ्रेंड्स कि ओ एम आर सीट पर उत्तर अंकित किए जाने के बाद उसे काटना नहीं है आपको, न उसे इरेज करना रहता है, ये ध्यान दीजिएगा आप, ठीक है। न वाइटनर का प्रयोग, इन सभी का प्रयोग आपको ओ एम आर सीट पर नहीं करना रहता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब इसके अलावा फ्रेंड्स देखिए, आपका छठवां नंबर का कंडीशन है कि खंड ब जो रहेगा 50 अंक का रहता है, जो वर्णनात्मक रहेगा, ठीक है, यानी कि उसको लिखना रहेगा, आपको कॉपी मिलेगा, उस पर आपको लिखना रहता है प्रश्न का उत्तर। वर्णनात्मक टूर जो रहेगा एवं मानचित्र से संबंधित दो प्रश्न इसमें दिए जाएंगे, आप सभी को अभी वो प्रश्न भी बताएंगे कैसे आने वाले हैं। अब फ्रेंड्स देखिए, अगला आपका पॉइंट है कि प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उसके सम्मुख अंकित किए जाएंगे कि कौन सा प्रश्न कितने नंबर का रहेगा। फिर इसके बाद आपका अगला पॉइंट रहेगा कि दिए गए मानचित्र को उत्तर पुस्तिका में मजबूती के साथ संलग्न करना रहता है, ठीक है। जो ओ एम आर सीट रहेगा फ्रेंड्स, उससे जो उत्तर पुस्तिका रहेगा उसमें आपको बांधना रहता है, ठीक है।
अगला फ्रेंड्स है पॉइंट कि दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्रकार के स्थान पर अलग से प्रश्न लिखने के लिए दिए गए हैं, ठीक है। ये सभी निर्देश है फ्रेंड्स, इसको आप जानते रहिए, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स प्रश्न को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, खंड अ रहेगा जिसमें आपको बताया गया निर्देश में कि 20 अंक का टोटल रहेगा। ये आपके जो 20 अंक क्या आएंगे बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका पहला प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से कौन 1815 की वियना संधि से संबंधित नहीं है, जिसका चार ऑप्शन आपके सामने है, Bismarck, Napoleon, Duke Metternich, Giuseppe Mazzini. तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब होगा नेपोलियन। तो देखिए फ्रेंड्स 1815 की जो वियना संधि हुई थी वह संबंधित है नेपोलियन के समय, ठीक है। तो इसका सही जवाब होगा आपका नेपोलियन, ठीक है। आपका दूसरा नंबर का सवाल है कि सत्ता की साझेदारी के बेल्जियम मॉडल का मुख्य महत्व क्या है। ऑप्शन फ्रेंड्स आप ध्यान से पढ़िए। सभी जातीय समूहों से उनकी आबादी के अनुसार शक्ति साझा की गई, या दूसरा ऑप्शन है सभी जातीय समूहों से उनकी आबादी के अनुसार शक्ति साझा नहीं की गई। अगला ऑप्शन है संप्रदायों को समान प्रतिनिधित्व दिया गया, या दह या उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड, जो आपका बेल्जियम मॉडल, आपका मुख्य महत्व बेल्जियम मॉडल का क्या था कि संप्रदायों को समान प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व दिया गया था, ठीक है। इस प्रश्न का सही जवाब सी स वाला ऑप्शन आपका करेक्ट था कि बेल्जियम मॉडल का मुख्य महत्व क्या था, तो संप्रदायों को समान प्रतिनिधित्व दिया गया था, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका तीसरा नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि 1928 से 1934 के बीच भारत में गेहूं की कीमत 50% तक क्यों गिर गई। तो ऑप्शन है बाढ़ के कारण गिरा था, ऐसा हुआ था, सूखे के कारण, या महामंदी के कारण, या उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स 1928 से 1934 के बीच में भारत में गेहूं की जो कीमत घटा था जो 50 प्रतिशत पचास प्रतिशत तक गिर गया था। इसका मेन कारण फ्रेंड्स था आपका महामंदी, ठीक है। उस समय बहुत ज़्यादा महामंदी था, इसके कारण आपका क्या हुआ था कि पचास प्रतिशत तक गेहूं की कीमत घट गया था, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपका अगला नंबर का सवाल है चौथे नंबर का कि ब्रेटन वुड्स नामक संस्था निम्नलिखित में से कहाँ स्थित था, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शन था इसका अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ब्रेटन वुड्स नामक जो संस्थान है आपका, अमेरिका में स्थित था। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ए वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपका पांचवा नंबर का सवाल है। फ्रेंड्स, इस प्रश्न पत्र को आप ध्यानपूर्वक एक दो बार जरूर पढ़ लीजिए, ठीक है। यही प्रश्न पत्र में से मैक्सिमम क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। आपका पांचवा नंबर का सवाल देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण संघीय सरकार से संबंधित नहीं है। ऑप्शन है कठोर संविधान, शक्तियों का केंद्रीकरण, संघ एवं राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन या सर्वोच्च न्यायालय। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। आपका छठवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से सामाजिक विभाजन का कारण क्या है। ऑप्शन है धर्म है, भाषा, अ और ब दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। फ्रेंड्स देखिए सामाजिक विभाजन का मेन कारण माना जाता है धर्मों को भी माना जाता है और भाषा को भी माना जाता है, ठीक है। तो सामाजिक विभाजन का मुख्य कारण क्या था, धर्म और भाषा। तो इसमें से सही जवाब स वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, यदि हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो उसका अर्थ होता है, ऑप्शन है समाज में स्त्री और पुरुष की असमान भूमिका, स्त्री और पुरुष के मध्य जैविक भिन्नता, बालक और बालिकाओं की संख्या में असमानता, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए यदि लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो उसका अर्थ होता है फ्रेंड्स स्त्री और पुरुष के मध्य जैविक भिन्नता, ये तो होगा नहीं ऑप्शन। तो देखिए आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा, अ वाला ऑप्शन सही होगा कि समाज में स्त्री और पुरुष की असमानता में जो भूमिका होती है वही होता है लैंगिक विभाजन की अर्थ होता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला नंबर का सवाल है आठवां नंबर का कि राष्ट्रवाद का उदय सर्वप्रथम किस देश से हुआ था। ऑप्शन है जर्मनी, फ्रांस, इटली या ब्रिटेन। तो फ्रेंड्स देखिए राष्ट्रवाद का जो उदय सर्वप्रथम हुआ था वो आपका फ्रांस देश से हुआ था। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ब ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। नौ नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि ड्यूक मैटरनिख ने हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन किसको माना। ऑप्शन है रूसो को माना था, विक्टर इमैनुअल को माना था, या काल्विन को, या जूसेपी मेत्सिनी को। तो फ्रेंड्स देखिए आपका नौवां का सही जवाब आपका डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जूसेपी मेत्सिनी, ठीक है। तो देखिए ड्यूक मैटरनिख ने हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन जो माना था उसे माना था जूसेपी मेत्सिनी को, ठीक है।
अब आपके सामने अगला नंबर का दसवां नंबर का सवाल फ्रेंड्स है कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य व्यवस्थाओं से अच्छी है क्योंकि यह नागरिकों में समानता को बढ़ावा देती है, व्यक्ति की गरिमा को बढ़ावा देती है, अ एवं ब दोनों या उपर्युक्त में से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स, इसका सही जवाब सवाल ऑप्शन सही हो जाएगा कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य व्यवस्थाओं से अच्छी मानी जाती है क्योंकि नागरिकों में समानता को बढ़ावा दिया जाता है, व्यक्तियों की गरिमा जो होती है उसको बढ़ावा दिया जाता है। तो इसका सही जवाब सवाल ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने अगला ग्यारहवां नंबर का सवाल है कि मृदा किस प्रकार का प्राकृतिक संसाधन है। ऑप्शन है नवीकरण योग्य संसाधन, अनवीकरण योग्य संसाधन, जैव संसाधन या संभावित संसाधन। तो फ्रेंड देखिए, आपका मृदा जो है आपका एक प्राकृतिक संसाधन तो है, लेकिन उसे क्या कहते हैं, जैव संसाधन भी कहते हैं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, स वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला बारहवां नंबर का सवाल फ्रेंड्स आपका है कि निम्नलिखित में से पंजाब में भूमि संकुचन के मुख्य कारण क्या है। ऑप्शन है गहन खेती, अधिक सिंचाई, वनोन्मूलन, फिर इसके बाद अति पशुचारण। तो फ्रेंड्स इस सवाल का सही जवाब होगा ब वाला, अधिक सिंचाई। देखिए पंजाब में भूमि संकुचन का मुख्य कारण क्या है, अधिक सिंचाई है। इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स तेरहवां नंबर का सवाल आपका है कि भारत के किस राज्य की शिशु मृत्यु दर निम्नतम है। ऑप्शन है केरल, बिहार, पंजाब या हरियाणा। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि भारत के जो केरल राज्य है वहाँ पे शिशु मृत्यु दर निम्नतम रहता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, अ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपके सामने चौदह नंबर का सवाल है कि सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र को किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है, जिसका ऑप्शन है फ्रेंड्स आपके सामने रोजगार की परिस्थितियाँ, आर्थिक क्रिया की प्रकृति, उद्यम के स्वामित्व, किसी उद्यम में काम कर रहे श्रमिकों की संख्या। देखिए फ्रेंड्स सार्वजनिक एवं जो निजी क्षेत्र को आपका उद्यम के स्वामित्व के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सवाल ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उद्यम के स्वामित्व के आधार पर वर्गीकृत किया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। आपका पंद्रह नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि भूक्षरण से क्या तात्पर्य है। ऑप्शन है भूमि का अनुपजाऊ होना, भूमि का दलदली होना या भूमि का उपजाऊ होना या भूमि का योजनाबद्ध उपयोग। देखिए फ्रेंड्स भूमि से भूक्षरण से तात्पर्य है भूमि का अनुपजाऊ हो जाता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा कि भूक्षरण से आपका भूमि क्या हो जाता है, अनुपजाऊ हो जाता है, ठीक है।
सोलहवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि गोंडवाना कोयला का जमाव किस क्षेत्र में नहीं पाया जाता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कि जो गोंडवाला गोंडवाना कोयला का जमाव है किस क्षेत्र में नहीं पाया जाता है। ऑप्शन है दामोदर घाटी, सोन घाटी, महानदी घाटी या चंबल घाटी। देखिए इस प्रश्न का सही जवाब होगा आप द वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, चंबल घाटी। देखिए आपका अगला नंबर का सवाल है सत्रहवां नंबर का कि भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त विकास का लक्ष्य कौन सा है। ऑप्शन है उपज का उपज का ज़्यादा समर्थन मूल्य, वह अपने बच्चों को विदेश में बसा सके, अधिक मजदूरी या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब आपका स वाला हो जाएगा कि अधिक मजदूरी, ठीक है। तो भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त विकास का लक्ष्य जो होता है अधिक मजदूरी, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है अठारहवां का। देखिए फ्रेंड्स निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार और उद्योगों का लक्षण नहीं है। ऑप्शन है सरकार विदेश व्यापार को नियमित करने के लिए व्यापार और उद्योगों का प्रयोग कर सकती है। ब वाला ऑप्शन है कि सरकार यह निर्णय ले सकती है कि देश में किस प्रकार की वस्तुएं कितनी मात्रा में आयातित होती है होनी चाहिए। विश्व व्यापार संगठन व्यापार और उद्योगों को बढ़ावा देती है। अगला ऑप्शन है फ्रेंड्स कि अधिकतर देश व्यापार और उद्योगों का प्रयोग अपने घरेलू उद्योग की सुरक्षा के लिए करते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब होगा स वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि विश्व व्यापार संगठन व्यापार और उद्योगों को बढ़ावा देता है। अब फ्रेंड्स चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। अगला सव, अगला सवाल है उन्नीस नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सा परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है। ऑप्शन है कोयला, भूतापीय ऊर्जा, अ एवं ब दोनों उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ परंपरागत ऊर्जा पूछा है तो आपका जो भूतापीय ऊर्जा होता है वह परंपरागत ऊर्जा का एक स्रोत नहीं होता है, जबकि कोयला जो होता है परंपरागत ऊर्जा का स्रोत होता है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बीसवां नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। देखिए बीसवां नंबर का क्या है फ्रेंड्स कि वैश्वीकरण का बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश पर क्या प्रभाव पड़ा। ऑप्शन है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश में वृद्धि हुई, बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा भारत के विदेश व्यापार के अधिकांश भाग पर नियंत्रण, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आगमन से लोगों की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हुई, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स बीसवां का सही जवाब आपका हो जाएगा द। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से समाजिक विज्ञान के 20 बहुविकल्पीय प्रश्न पूछेंगे। अब फ्रेंड्स देखिए आपको चलिए बताते हैं वर्णनात्मक प्रश्न किस प्रकार से आने वाले हैं, ठीक है।
देखिए फ्रेंड्स, जो खंड ब है उसमें टोटल 50 अंक का आपका लिखित प्रश्न पत्र रहेगा, ठीक है, जिसे आपको उत्तर पुस्तिका पर लिखना रहेगा। अब देखिए वर्णनात्मक नंबर वन जो है उसमें लगभग जो आपको उत्तर देना है 80 शब्दों में देना है, ठीक है। देखिए आपका जो प्रश्न पूछा जाएगा, पहला नंबर का जो प्रश्न रहेगा किस प्रकार के आने वाला है, जो कि आपका चार नंबर का रहेगा। देखिए क्या है कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद, प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात होने वाली महामंदी के कारणों की समीक्षा कीजिए। अथवा में दिया है फ्रेंड्स कि 1928 से 1934 के मध्य होने वाली जो महामंदी का भारतीय अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले प्रभावों की समीक्षा कीजिए। देखिए इस प्रकार से अथवा में दो प्रश्न देगा, जिसमें से आप इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर देना है, ठीक है। आपको दोनों का आंसर ना दे कि आपको किसी एक का, इन दोनों में से किसी एक का ही जवाब देना रहेगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, इस प्रश्न को आप तैयार कर लीजिएगा। दूसरा नंबर का सवाल आपसे पूछा जाएगा कि सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र की आत्मा है, इस कथन की विवेचना कीजिए। यह भी आपका चार नंबर का रहेगा। अथवा में दिया है, यदि इसका जवाब आपको नहीं आ रहा है तो दूसरे नंबर का देख लीजिए कि जाति में राजनीति एवं राजनीति में जाति की भूमिका की विवेचना कीजिए। दोनों आपका चार ही नंबर है, इन दोनों में से किसी एक का ही जवाब आपको देना रहेगा। इस प्रश्न को भी आप तैयार कर लीजिएगा। आपका अगला नंबर का सवाल है तीसरा नंबर का फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे तीसरा नंबर का क्या है कि आर्थिक विकास के लिए ऊर्जा का एक आधारभूत आवश्यकता है। इस कथन के परिप्रेक्ष्य में ऊर्जा संरक्षण हेतु अपनाए जाने वाले उपायों पर अपना मत स्पष्ट कीजिए। चार नंबर का अथवा करके दिया है कि परिवहन तथा संचार के साधन किसी भी देश की जीवन रेखा तथा अर्थव्यवस्था क्यों कहे जाते हैं, तर्क सहित उत्तर देना है। यह भी चार, इन दोनों में से किसी एक का ही आपको उत्तर उत्तर पुस्तिका पर लिखना है, ठीक है फ्रेंड्स। वो भी कितने अस्सी शब्दों में लिखना है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, आपका अगला नंबर का सवाल है चौथा नंबर का कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां अपने उत्पाद की उत्पादन लागत कम बनाए रखने के लिए किस प्रकार का प्रबंधन करती है, विवेचना कीजिए। अथवा में दिया है अच्छे बाजार के प्रमुख लक्षणों की संक्षेप में विवेचना कीजिए। देखिए चार चार नंबर का, तो इन दोनों प्रश्नों में से क्या करना है, आपको किसी एक का ही उत्तर देना है, ठीक है। अथवा का मतलब होता है फ्रेंड्स कि आप ये प्रश्न आ रहा है तो इसका जवाब दीजिए या ये, इन दोनों में से किसी एक का ही देना रहता है, ठीक है। अब चलिए अगले प्रश्नों को दिखाते हैं कि कैसा प्रश्न आने वाला है आपके बोर्ड के एग्जाम में। देखिए फ्रेंड्स, अगला है वर्णनात्मक नंबर दो, जिसमें आपको प्रत्येक का उत्तर डेढ़ सौ डेढ़ सौ शब्दों में देना है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए आपका पांचवा नंबर का सवाल है, जो आपका टोटल चार चार प्लस दो यानी कि छः नंबर का प्रश्न आने वाला है, ठीक है। क्या है पहला कि महात्मा गांधी द्वारा चलाए जाने वाले असहयोग आंदोलन के क्या कारण थे, इसे उन्होंने क्यों स्थगित कर दिया था? महात्मा गांधी जी से संबंधित हर साल बोर्ड के एग्जाम में फ्रेंड्स प्रश्न आता है, इसको आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए। देखिए अथवा में है कि सत्याग्रह का क्या अर्थ है, सत्याग्रह पर महात्मा गांधी के क्या विचार थे। ठीक है, तो इन दोनों में से किसी एक का ही जवाब देना है। अब देखिए फ्रेंड्स अगले नंबर के प्रश्न को दिखाते हैं जिसको आपको तैयार करना है। छठवां नंबर का प्रश्न है कि लोकतांत्रिक सुधार का क्या अर्थ है, इसके लिए उठाए जा सकने वाले किन्हीं चार कदमों का उल्लेख कीजिए। अथवा में दिया है वैध शासन का क्या अर्थ है, लोकतंत्र किस प्रकार उत्तरदायी है, जिम्मेदार एवं वैध सरकार का संगठन कर, गठन करता है। ये भी आपका कितने नंबर का, छः नंबर का रहेगा। तो इन दोनों में से किसी एक का ही जवाब देना है, ये डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है फ्रेंड्स। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स अगला नंबर का सवाल है, इसे भी आपको तैयार करना है कि वैश्वीकरण का क्या अर्थ है, वैश्वीकरण का कृषि पर पड़ने वाले प्रभावों का वर्णन कीजिए। अथवा में दिया है भारत में पाए जाने वाले मोटे अनाजों का उल्लेख करते हुए इन अनाजों की पैदावार के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए। इन दोनों में से किसी एक का जवाब दीजिए, ये भी छह नंबर का आपका प्रश्न पूछा जाएगा। इन प्रश्नों का आप फ्रेंड्स अच्छे तरह के अच्छे प्रकार से तैयारी कर लीजिए, यही 2024 के पेपर में मैक्सिमम क्वेश्चन इसी में से आएंगे। ठीक है, आप इन बातों का ध्यान दीजिए। देखिए क्या है अगला, असंगठित क्षेत्र के श्रमिक सामाजिक भेदभाव के भी शिकार हैं, क्या आप इस कथन से सहमत हैं? कारण सहित उत्तर दीजिए। छह नंबर का अथवा में दिया है क्या है कि मानव विकास सूचकांक क्या है, मानव विकास नापने वाले मूलभूत अवयवों का वर्णन कीजिए। यह भी छह नंबर का। तो इन दोनों में से किसी एक का ही जवाब आपको देना है। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के प्रश्नों को देखते हैं कि किस प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका नौवां नंबर का सवाल है जो कि आपके मानचित्र से संबंधित है। आपको मानचित्र भरना, भरने के लिए भी आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है प्रश्न। देखिए पहला क्या है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के रेखांकित मानचित्रों में डॉट चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाना है। सही नाम और सही अंकन हेतु एक बटा के दो, एक बटा मतलब आधा आधा नंबर अंक निर्धारित किया गया है। यदि आप सही नंबर दे मतलब सही नाम लिखते हैं तो उसके लिए आधा नंबर, और आप सही से उसको मानचित्र में दिखाते हैं तो उसके लिए आधा नंबर। इस प्रकार से आपका एक प्रश्न एक नंबर का रहेगा। देखिए पहले प्रश्न को आप तैयार कर लीजिएगा। फ्रेंड्स आपको बता दें कि आपको मानचित्र कैसे भरा जाता है, इस पे भी आप सभी को वीडियो अपलोड कर देंगे और आपको अच्छे तरीका से मानचित्र भरने का तरीका भी बता देंगे। ठीक है, तो आप वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए आपका है कि वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ये एक नंबर का था आपका। ठीक है, एक नंबर का ही आता है। दूसरा है कि वह स्थान जहां से गांधी जी ने नमक बनाना प्रारंभ किया था, एक नंबर का प्रश्न रहेगा। वह स्थान जहां नील की खेती करने वाले किसानों ने आंदोलन किया था।
अगला था आपका वह स्थान जहां सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह किया था। पांचवा है कि वह स्थान जहां दिसंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन किया था। इस प्रकार से आपके मानचित्र से संबंधित पांच प्रश्न पूछे जाएंगे और पांच नंबर का रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स आगे क्या है आपका, यहाँ से आप समझ लीजिए। ये जो प्रश्न आपका अगला प्रश्न करना है केवल व केवल दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र कार्य के विकल्प के लिए हुई है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए अगला प्रश्न आपको नहीं करना है फ्रेंड्स, जो दृष्टिबाधित परीक्षार्थी होते हैं उनके लिए प्रश्न होता है। ये क्या होता है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में सिर्फ लिखना रहता है, उन्हें मानचित्र का प्रयोग नहीं करना, यानी मानचित्र भरने के लिए उन, उनके लिए नहीं दिया जाता है, उनको सिर्फ आंसर लिखना रहता है। देखिए क्या है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड किस स्थान पर हुआ था, सिर्फ इसका क्या लिखना है फ्रेंड्स, आंसर लिखना है, ठीक है, ये एक नंबर का रहेगा। दूसरा है गांधी जी ने नमक बनाना किस स्थान से प्रारंभ किया था, एक नंबर का। नील की खेती करने वाले किसानों ने किस स्थान से आंदोलन प्रारंभ किया, एक नंबर। सूती मिल श्रमिकों ने कहाँ सत्याग्रह किया था। दिसंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन किस स्थान से हुआ था। टोटल पांच प्रश्न रहेंगे और पांच प्रश्न का सिर्फ आंसर लिखना है, इसमें मानचित्र का प्रयोग नहीं करना रहता है। ये जो प्रश्न करना रहता है जो दृष्टिबाधित परीक्षार्थी होते हैं उनके लिए यह होता है, ठीक है, आप सभी के लिए नहीं होता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका नौवां का ख इस प्रकार से मानचित्र से संबंधित टोटल कितने नंबर के, दस नंबर के सवाल आते हैं, दस प्रश्न रहते हैं, दस नंबर के आते हैं, ठीक है। आपको अभी नाइन क के बताएं, नौ क का, अब नौ ख का देखते हैं फ्रेंड्स। ये भी आपका मानचित्र से संबंधित है, इसको पढ़िए ध्यान से और इस प्रश्न को तैयार कीजिए। देखिए क्या है कि दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। देखिए पहला क्या है कि पश्चिम बंगाल का एक उद्यान चिन्ह द्वारा आपको इस प्रकार से मानचित्र पर चित्र, चित्र बना के, मतलब इस प्रकार का चिन्ह बनाना है आपको, और चिन्ह बना के दिखाना है कि पश्चिम बंगाल के एक उद्यान चिन्ह द्वारा और नाम भी उसका लिखना है, ठीक है, ये एक नंबर का रहेगा। दूसरा है कि नर्मदा नदी पर बना बांध आपको इस तरह दिखाना है चित्र बना के, ठीक है, एक नंबर का। महानदी को आपको चिन्ह द्वारा और नाम सहित लिखना है, एक नंबर। झारखंड का एक कोयला क्षेत्र का डेल्टा द्वारा बनाना है और चिन्ह का प्रयोग करना और नाम भी लिखना है, ठीक है, एक नंबर का रहेगा। भारत के पूर्वी तट पर स्थित एक पत्तन, जो इस तरह आपका आयत के आकार का चिन्ह बनाना रहेगा, उसका उस पत्तन का नाम लिखना रहता है, यह भी एक नंबर का। इस प्रकार से फ्रेंड्स आपको टोटल दस नंबर का मानचित्र कार्य संबंधित आएगा और दस प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक एक नंबर का रहेगा। अब देखिए फ्रेंड्स, जो अगला रहेगा यहाँ पे, ये दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए रहेगा, ठीक है। इसमें क्या करना रहेगा फ्रेंड्स कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर अपने पुस्तिका उत्तर पुस्तिका पर लिखना रहता है। इसमें मानचित्र का आपको प्रयोग नहीं करना है। देखिए क्या है आपका कि पश्चिम बंगाल के एक उद्यान का नाम सिर्फ लिखना है, ठीक है। आपको मानचित्र का प्रयोग यहाँ पे नहीं करना है। नर्मदा नदी पर बने बांध का प्रयोग, उत्तर भारत की एक नदी का नाम लिखना है, झारखंड प्राप्त की एक कोयला खान का नाम लिखना है, भारत के पूर्वी तट पर स्थित एक पत्तन का नाम। फ्रेंड्स ये जो प्रश्न है दृष्टिबाधित जो परीक्षार्थी है उनके लिए है, आप सभी के लिए जो ऊपर प्रश्न था वो बताएं। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका समाजिक विज्ञान का यही पेपर आपके बोर्ड के एग्जाम में फ्रेंड्स आएगा, तो इसको आप एक दो बार हल कर लीजिए और देख लीजिए। यदि आपको मानचित्र भरने में किसी प्रकार का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आपको मानचित्र भरने का ट्रिक भी बता देंगे और कैसे मानचित्र को भरा जाता है उसको भी आपको समझा देंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।